तब्री हुआ साल भर तीस जार रूपया करजा लेके खाये जबी तक नहीं टूटा है तो आउ खतम हराबरी तो आउ लगता है कि खून बेचे परेगा कि गिड़नी बेचे परेगा कोई साथ तो चार सो पांट सो रूपया हो जाता था तब पड़ी बार चल जाता था नमस्कार मैं पूचा प्रिया और आप देख रहे हैं बिहार इंसोर्स में अभी पटना जक्सन आई हूँ और आप सब को पता है जिस तड़ीके से बिहार में ही नहीं बलकि पूरे देश में कोरोना का जो रफ्तार है बढ़ रहा है इसको लेकर कई तरह के सक्त पाबंदिया भी लगाई गई हैं लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या इस सक्त पाबंदियों की बीज जो आम लोग है खास कर जो मजदूर वर्ग के लोग है वो अपना जीवन यापन कितनी मुस्किलों से कर रहे हैं क्योंकि यहां पर हमारे पाबंदरा साल से पहले पिता जी खटते थे अब हम करते हैं लोग दाउन में सब बाहर-बाहर से लोग सब आ रहे हैं तो आप लोग के काम पर तो कोई असर नहीं हुआ होगा पूरे असर हो गिया खूली करवे नहीं करते हैं अपने समान ढोलेते हैं कि करोना किसी काईद के चलते तब रहे हुआ साल भर तीस अजार रूपया करजा लेकर खाये जब ही तक नहीं तूटा हां अले रेले बंद हो गिया तक कोई सरकार से कुछ नहीं मदद मिला कूली के परेगा को समझें नहीं दूटा पैसे नहीं है खतम हो गया काम खतम पैसा खता मेरा राम हुआ स्वारत पासवार यह तो नहीं कमाई ठापे है जहां तहां यह तो लॉकडाउन के समसिया है तो हम सब तो पसिंगरे के ऊपर चलते हैं रोजी रोजगार चलता है मगर अगर पसिंगर नहीं चलेंगे तो हम सब तो बूखे पसिंगर तो बहुत कमा आमनगमन भी है हाँ लाइंगे लगेज नहीं लेकिए देंगे का सुबोद लारा साथ बारा ने जतना है एस्टिडेंट लोग आता है टेस्ट्डेंट के पास पाइसे नहीं है तो पूली नहीं करता है अपने दो बार तीन बार करके ढोले ता समान हम खड़े रह जाथ हाँ ज्यादा इस्टुडेंट लोग आ रहा तो बैचारा वह अपने परिवार से प्रेशा नहीं मिल रहा है हम लोग क्या देगा वही लोग आ रहे हैं बाहर बाहर स हम लोग का काम मंद है कभी काल मिला सो रिप्या तो मिला नहीं तो क्या करिएगा वह इसी चल रहा है मेरा लाम साथ ना पास बनुगा सा बहुत दीन से हैं सर मैं 288 से हूं बहुत देनी इस्तिती था इस बार रुपिया में 5% मनें काम बगेरा है थोड़ा बहुत काम मिल जा ह Sut it चल जाता हैं वाल द्रीए सब्सक्राइब सुर्ण बнов दीधना ब्रक्राइब अदमिफ साुड हो ङंए घंठ लिता हाक कुलिनल लेखा है जाता है वह रहा है सरकार से हम सबका मोदा मिलना चाहिए मां कुलिएंट सब्सक्राइब हम लोग का जीने के लिए सहारा का किन दिसकार के हम भी अधिकारी हूं मैं उनका देनिये रहने वाला है हर समय बहुत मुश्किर हो रहा है मैं क्या बताए लोग डॉन तो लगा रहा है सरकार लेकिन हम लोग कुछ फैदा नहीं है यह बड़ा बड़ा कंपनी वाला का फैदा ह है जे चेटन लाजर बना रहा है मान्स बना रहा है उसी का बेन ऐफीट हम लोग क्या है काम पर तो दब क्या के रखीदने पड़ता है उसी को पांसु रुपिया होता है कभी तीन सूर भी ताब उस इनका जहले थे करिवार की अपन। समान नहीं उठवाते सटने नहीं करता हैं कि लोग जो है जो कि गरीब ताई समझते हैं कि नहीं गरीब अदमी है क्लीग कर लो इसको भी बाल वचे परिबार है तो सब्सें लिए कर लाथए था तHola दरता है पर मुसकिल है और हम लोगपका जो है कोई गरिबता ही समस्था नहीं real लगता है मीडिया वाला आते भारत को भी तो नागरिक है रेलवेम को जुटे हुए है सरकार हमको क्या था कुछ नहीं से प्राइबट जो मिलते हैं दिवास पासवन, लेसेंस पोडर, कुली का काम करते हैं, पेटों पर आफद है, आफद लाउडान हो गया, नहीं सब पसिंजर छना कि करोना है, तो करोना से कहां आ रहे हैं, घीच लेते हैं, करोना में सटना भी दुरलब है, बोलता है, हटो, साट धरो, समान में टच भी नह होने देता है, दिक्कत है, बहुत पर असानी है, मौमा शनवास, पूरा दिख रहा है, पूट पर आ गए हैं, और के बचा, नाइट कर भी लगा है, अगले बार जो लोकडून लगा है, उसका अभी तक असर है, पैसा नहीं है, मिडिल क्लास के लोग मर रहे हैं, आपर क्ला के लिए, और तकलिवे धंदा खतम हो चुका है, जो पुझी था, खतम, खा गया आदमी, बोलता है, मौती जी हमारे बोले थे कि, तीन मेहना का किराया नहीं लेना है, और दुकंदार से, या किरेधार से, मगर उससे किराया लिया गया, बचा गया, बैटके खाया, बच्च लोग आज आरे, लेकिन सवारी नहीं नहीं चलता है, मौत मुश्किल से तो, आजमी को, हम लोग को यहां के खुरा की चलता है, भर परिवार के तो, बाते छोड़िये, बहुत दिकत है, हाँ, दुकंदार से कर्ज लेना पड़ता है, शेर्च मरवारी से कर्ज लेना पड़ हर जगह करोना में, चुनाव होता है, उसमें पबंधी नहीं है, आ जाता है, हाँ, सबचे गरीब परशान, गरीब मर रहा है, जरकार कुछ धान नहीं दे रही है, हाँ, हाँ, बोल रहे हैं कि करोना है, हम अपने से ले जाएंगे समान, तो आपने सुना कि यहां पर जो कुली वर्ग के लोग है उनको खासा कितना दिक्कत हो रहा है उनकी क्या कुछ परिशानी है खास सरपुन का कहना है कि अब पेसिंजर बहुत कम हो गये हैं जो आते जाते हैं वो या तो मजदूर वर्ग के हैं या फिर विद्यार्थी है जिनके पास खुद ही पैसे कम रहते हैं और वो बारी बारी कर अपना समान खुद ढोलेते हैं हमें समान ढोने के लिए नहीं देते हैं ऐसे में ऐसे घर चलाना बहुत मुश्किल हो गया है फिर भी मतलब बहुनी तक नहीं होती है ऐसे में उनको कोरोना की जो मार है वो अभी से जेलनी पर रही है आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं और मजदूरों की तकलीफ को लेकर आपके पास अगर कोई सुझाब है और ये लॉकडाउन को लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा आप देख रहे हैं बिहार इंसोर्स हमारे साथ बने रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले फेस्बुक पेच को लाइक करें धन्यवाद